हेलो बच्चों, आज की वीडियो में हम लोग CUET के लिए सबसे आसान टोपिक कवर करेंगे, that is government budget, सबसे बेले जारेंगे, government budget होता गया है, तो government budget basically एक annual statement है, sir what is annual statement, annual statement जो किसी एक पूरे साल के लिए draft किया जाता है, इसे बोलता है annual statement, तो government budget एक annual statement है, जो show करती है, item wise estimation, of receipt and expenditure during a fiscal year, यानि कि ये government के, जितने भी government के होने वाले, receipts है, और government के होने लिए expenditure है, उनका item wise classification है, जो एक पूरे साल के लिए बनाया जाता है, इसे बोलता है government budget, इसके बाद धान से देखो, government budget को बनाया गया जाता है, इसके objectives, basically, government budget के सिर्फ दो ये objective है, that is stability and second is growth, but हम लोग of receipt, reallocation of resources, reallocation of resources, resources का मत्वारा, जहां से हमें ज्यादा revenue generate हो रहा है, हम अपने resources future में वही पर बगाएंगे न, तो इसलिए government यही देखते है, कि उनको revenue कहां से ज्यादा generate हो रहा है, और वहाँ पर अपने resources को डाल देखती है, फिर reducing inequality, बैटे, inequality के लिए government ने tax process लगा रखे है, तो इसको अटाने के लिए को, जो कम कमाते हैं, उनके लिए कम tax rate, जो ज्यादा कमाते हैं, उनके लिए और tax rate, और ज्यादा कमाने हो लिए और ज्यादा tax rate, यह reducing inequality का purpose था, और एक और, जैसे कि देखको, government जो है, वो PDS चलाती है, public distribution system, बैटे जैसे राशनगार्ट, गरी में जो fluctuations है, वो बहुत जादा नहीं है, इस fluctuations को रोकने के लिए, economic stability भी budget के अंदर ध्यान की जाती है, फिर economic growth, बैटे, country की growth हमेशा depend करते है, production को rise करने पे, और जब भी country में production rise करना हमारा main target रहेगा, तो government budget के लिए यह एक main objective रहेगा, इसके बता है, management of public enterprises, बैटे, आपको जी last में employment generation, बैटे, budget के अंदर employment generation भी एक motive, motive रहता है, हमारी भारते सरकार का, जिसके अंदर government जो है, employment को ध्यान में रखते हुए, budgets को बनाती है, इसके बाद आगे देखो, type of budget, अब budget कितने प्रकार का होता है, बैटे, budget को basically तीन टुकड़े में तोड़ा गया है, number one, central government budget, यहां जिसे government budget भी बोलते हैं, इसको हम union budget के नाम से भी जानते हैं, और second is, state government budget, state government, जो मतलब state की governments है, वो अपने-पने states का budget बनाते हैं, उसे बोलते है, state budget, and last is, gram panchayat budget, बै basically, यह budget के type है, पर यह दोनों हमें, बिल्कुल भी नहीं करने है, हमारे CUT के सलेबस, के लिए, सिर्फ, center government budget ही, काम का budget है, इसे आगे चलेंगे, component of budget, budget के अंदर कौन-कौन सा item होते हैं, बिटा, अभी याभी देखाता न, आपने, देखो ही, देखो, slide भी देखो, the first is receipts and second is expenditure, तो basically 2 यी तो item cover करने है, तो मैंने यहापर 2 item cover करें है, that is, receipts and second is expenditure, बैटे, receipts दो परकार की होते हैं, revenue receipts, एक capital receipts, ऐसे expenditure भी दो परकार की होते हैं, revenue expenditure and second is capital expenditure, तो पहले हम बात करेंगे, revenue expenditure की, revenue expenditure भी आईसा, पहले रिवेन्यू रिशिट्स के बारे मत करेंगे रिवेन्यू रिशिट्स से कैसे रिशिट्स होती है जिससे असेट्स ना तो कम होंगी और लाइबिलिटी ना ही राइज करेंगी मतलब कोई भी ऐसी डिसीट्स जिससे असेट्स और लाइबिटी पर करिशी परकार का फरकना पड़े उसे बोलता है रिवेंडियू रिशीट्स लेकिन अगर यहें पर बात की जाए पर लाइबिटी बढ़ जाएगी सब क्लियर करोई से चाहिए ना यही कोई लाइबिटी बढ़ी है लेकिन पुछ ऐसे रिसीट्स भी है जो गवर्यूर्ट के लिए वेसिकली असेट को कम करती है लाइबिटी को बढ़ाती है जैसे कि माललो एक कंट्री ने दूसरी कंट्री इसे बोरो कर लिया बोरो करने से गवर्मेंट की लाइबिटी वड़ी रिसीफ तो आई लेकिन इसे लाइबिटी इंक्रीज हो गई यहां फिर मैं एक और एक्जांपल दे रहा हूं माल लो हमारी किसी दूसरी कंट्री के अंदर इंवेस्टमेंट थी हमने उस इंवेस्टमें यह तीक इसकी रहसीप्रोकल जाएंगी असेट्स ना ही बढ़ेगी लाइबिटी ना ही कम होगी बट्-capit expenditure में असेट्स यहां तो बढ़ जाएगी यहां लाइबिलिटी कम हो जाएगी इन दोर हमसे एक काम होगा सर एक बार क्लियर करो ज़को एक्सपेंचर के बारे में बात करेंगे ज़को गौर्मिंट ने सेलरी पेगी अपने इंप्लोईज की सेलरी पेगी that is revenue expenditure ना तो असेट बढ़ इसके बाल आगे देखो revenue receipts के बारे में बात करेंगे अब तो रहें को detail पढ़ते हैं सारी receipts को पहले revenue receipts के बात करेंगे revenue receipts होती है पहली tax receipts और second is loan tax receipts फहली tax receipts को देखेंगे बैट ए टक्स receipts क्या होते हैं सुनूं. First is direct tax and second is indirect tax. Sir direct tax कौन सा होता है? जिसका burden shiftable नहीं होता है. बैटे जिसका burden हम किसी दूसरे के सर पे shift ना कर पाएं जैसे income tax. Income tax मेरे उपर लगा? मुझे ही government को पे करना है. इसका burden मैं किसी और के सर पे shift नहीं कर सकता हूं. That is direct tax. इसका जिसका burden shiftable होता है. Sir समझाओ, डेको बैटे जी एस्टी, excise duty, gift tax, etc. इंडिया में income tax को छोड़के लगबग सारे के सारे tax हमारे indirect tax की कैटेगरीम आते हैं. Sir इसका burden shiftable दुकानदार है. government ने दुकानदार के उपर tax लगाए कि यह आपको tax देना है सरकार को. अब वही shop की पर, market में जब समान बेशता है, तो वही tax customer से collect करता है और government को देता है. तो बताओ, उसने अपना button shift कर दिया ना, इसलिए उसे indirect tax की category के अंदर डाल जाएगा. इसके बाद हम बात करते हैं, बताओ, non-tax receipts. बताओ, जो tax के अलावा receipts आदे हैं, government के पास. जैसे कि देखो, interest. सर समझाओ, एक एक करके देखो, interest की receipts कैसी receipts है? अब हमारी भारते सकार ने बहुत सारी countries को लोन दिया हुआ है. अब वहां से जो interest आया, यह वो interest है. यह state government को भी central government loan दिया हुआ है. तो state government से जो interest आया, इसके अंदर वो interest भी add होगा. Second, profit and dividend. अभी अभी आप लोगों ने देखा था ना, कि government की अपने कुछ organization होती है, या government कुछ और private company के अंदर investment भी की होती है. तो जो profit है, वो उनके खुद की organization का है, जो उनको receive होता है, और dividend जो उन्होंने investment की हुई है, उस पर जो dividend मिलता है, यह वो dividend है. इसके पर हम बात करेंगे fee की. Sir fee, बीटे one time payment, कोई भी ऐसी one time payment, जो हमारे को देनी होते है government को, किसी भी काम को process करने के लिए, जैसे मानलो तुम किसी एक museum में घुमने गए, उस museum की ticket, मानलो जैसे आप license बनवाते हो, driving license लिया, driving license के nominal fees है, जो सरकार ने आप से charge की, उसके बाद आपको 20 साल के लिए allowed कर दिया, वो जो fees है, उसे बोलेंगे license fees, ठीक है, ऐसे fine and penalties, बेटे road पे चलान करते हैं लोगों के, scooter चला रहा है, helmet नहीं लगा रहा है, चलान कर दिया, वो सारे के सारे fine और penalties इसके अंदर रहेंगे, या किसी ने government को tax time पे पे नहीं किया, government जो है, उस property को लेगी और उससे जो भी revenue आएगा, that is considered as estate and जी, इसके माद है for features, बेटे for feature होता है, जब्त करना, for feature का हिंदी माद होता है, जब्त करना, किसी भी चीज़ को जब्त, जैसे वालो, इंडिया से बाहर से कोई basically assets को लेके इंडिया के अंदर आ रहा था, without pay of tax, tax पे यह नहीं किया उसने, बगाया tax दिया अंदर लेके आ रहा है देश के, government ने पकड़ लिया, तो government उसकी चीज़ को जब्त कर लेगी, इतने भी value increase करेगी, उस पे एक special tax लगाती है, government, that is known as special assessment, इसके बाद बात करते है, बाटे कैपिलली सीट्स की, इसके बात करते है, पहला बोरिंग्स, पता ही आप लोग का बेवे बने डिसकस किया था, अब मुझे बताओ, अब मुझे बताओ, अगर मालो, हमारे देश ने borrow from other country किया, बैटक जैसे हमने borrow किया other country से, क्या होगा, हमारे पास पैसे तो आएंगे, लेकिन हमेरी liability rise कर जाएगी, है ना, second recovery of loan, हमने किसी country को loan दे रखा था, अब हमने वो रिकवर कर लिया, जैसे हमने वो loan रिकवर किया, हमारी assets कम हो जाएगी, ठीक है ना, लेकिन वो receipt त अब मालनो हमने, मैंने किसी country के अंदर, दो परतार की investment की थी, portfolio और FDI, अब यही दोनो investment मैंने sale कर दी, उसी country में sale कर दी, अगर मैं यह दोनो investment उसी country के अंदर sale कर दूँगा, तो मेरे पास receipt आएगी, लेकिन हमारी जो assets है, वो fall कर जाएगी, ठीक है, इसके बाद हम बात करत पड़ी, SM expenditure के बारे में बात करेंगे, अब expenditure दो टुक्रों में तोड़ा मैंने, एक revenue expenditure, जैसे मैंने example लिया था, payment of salary, of salary, of government, employees, subsidies, मतला government जो भी हमें free में दे रही है, जो government के सर पर कोई प्रतागी liability नहीं है, लेकिन basically government उसे खच कर देती है, तो इससे ना तो government की कोई assets, increase करती, और नहीं कोई liability, decrease करती, इन दोर में से कोई भी काम ही होता, लेकिन capital expenditure, capital expenditure से, यहां तो assets, rise करेगी, यह liability, fall करेगी, देखो, loan and lending, हमने भाहर के देश को loan वगएर अपकोई कर दी है, assets बढ़ गई, है तो expenditure, लेकिन assets, rise करेगी, repayment of loan, अब हमने, हमारे सर पर जो कर लेकिन है तो expenditure ही, and third is investments, अगर हम किसी देश में investment करते हैं, तो हमारी assets जो है, वो rise कर जाती है, और asset rise करने के कारेण वो expenditure तो है, लेकिन वो कौन सा expenditure है, capital expenditure, इसके बाद हम बात करते है, budget की, budget को हम तीन टुकड़ा में classify करेंगे, first is balanced budget, second surplus budget, and third deficit budget, sir समझाओ एक बार, balanced budget तब ह होता है, जब हमारी receipts और expenditure एक दूसरे के बरापर होगे, लेकिन अगर हमारी receipts जाता है expenditure से, तो उससे हम surplus budget बोलेंगे, और अगर receipts कम रह गई, expenditure से, तो deficit budget बोलेंगे, और ध्यान अखना, deficit budget is a problem for a economy, ठीक है, आगे देखो, अब हम budgetary deficit के बार में बात करेंगे, क्योंगी discuss क 11-12 में आपने जब भी budget पड़ा, तो बहुत सारे concept में हमने budgetary deficit को ignore किया, तो budgetary deficit को इस बार हम consider करके चलेंगे, जब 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 जाता हो जाता है, हमारी total receipts से, तो उससे budgetary deficit करते हैं, और budgetary deficit को हम तीन टुकड़ों में classify करते हैं, first is revenue deficit, fiscal and primary deficit, बेटे सर, what is revenue deficit, पेटे सिंपल है, revenue expenditure में से, अगर मैं revenue receipts minus कर दूँ, तो हमारे पास revenue deficit निकल के आज जाएगा, second, अगर सर, fiscal deficit क्या होता है, सर, total expenditure में से, अगर मैं total receipts minus कर दू, net of boring, boring को हटा कर, तो fiscal deficit निकल जाएगा, और अगर मैं fiscal deficit में से, interest minus कर दू, वो भी last year वाला, तो हमारे पास primary deficit निकल जाएगा सर, यह बात clear नोई, मैं clear करता हूँ, देखो, माल लो, एक balanced budget है, इस balanced budget में, दो चीज़े होती है, और receipt भी दो परकार की होती है, expenditure भी दो परकार कोता है, एक revenue, and capital, बेटे सुनो, माल लो, एक balanced budget है, जिसमें receipt और expenditure एक दूसरे के बड़ाबर है, माल लो, मैं से लेता हूँ, 2000, और इधर भी लेता हूँ, 2000, अब इसमें से, माल लो, 1000 की revenue receipts है, 1000 की capital, 1000 का revenue expenditure है, 1000 का capital, it's a perfect example of balanced budget, अब balanced budget के बाद, अगर हमारे revenue receipts, और revenue expenditure, इन दोरों में फरका जाए, माल लो, ये 200 पर बढ़ जाए, तो हमारे revenue expenditure तो हो गए, कितने, 1200, और revenue receipt हो गई, कितनी, 1000, तो देख़ो, इससे तुमारे को एक deficit create होगा, जिससे वो लेंगे, revenue deficit, कितना, 200, इसमें मैंने किया revenue expenditure से revenue receipt minus कर दी, लेकिन देखो, इससे total फर्क क्या बढ़ा, अब ये हो गया, 200 एड हुआ, तो बाइस सो हो गया, और ये विचारा 2000 ही रहा, लेकिन, अब इसकी वे से capital receipts rise कर जाएगी, और capital receipts rise करते ही, ये भी आजएगा कितना, 2200, हो गया फिर से balance, लेकिन देखो, अगर मैं तुम्हे, fiscal deficit के formula को लगा हूँ, जिसमें मैं बोलू, total expenditure, minus total receipts, तो आएगा, 2200, minus 2200, तो बताए, तो जीरो आगा, है न, इस वजए से, मैं net of borings को हटा देता और मैं ऐसा कहा सकता हूँ, कि fiscal deficit is always close to borings, तो fiscal deficit और borings दोनों हमेशा एक दूसरे के बराबर होते हैं, किसके बाद हम बात करेंगे, अपने पिछले topic पे, primary deficit, ये होता है fiscal deficit में से वेज़ाब मैंने interest को minus किया तब, अब सर ये तीनों जो deficit आपने बढ़ाए, इन तीनों deficit की implications क हैं, परभाव क्या पढ़ने वाले हैं, क्या होता है हमारी economy में इड़की से आ जाते हैं, तो, देखो जहां से देखना, first, revenue deficit की implication, revenue deficit होता क्यों है, देखो, revenue expenditure, जब more than होता है, revenue receipt के, मतलब, regular recurring nature की income सरकार के पास, आर ये कम, और खर्चा हो रहा है जाता, it means, government is incapable to meet their regular expenditure, यानि कि ये government की एक incapability दिखाता है, कि वो अपने regular खर्चे भी नहीं कर पा रही है, second, ये disinvestment को promote करता है, क्योंकि पैसे तो चाहिए है ना, regular खर्चे करने के लिए पैसे चाहिए, और पैसे यमारी जेब में है नहीं, अब पैसे यमारी जेब में नहीं है, तो मैं ट्या करूँगा, अपनी खर्चे कम करो, या अपनी इंकम अड़ाओ, क्या कर रहे है, इसको balance करने की कोशिश कर रहे है, समझाया है, तो warning to cut expenditure, और increase revenue, ये भी जानखना, and last is, use of borrings, और पैटे, इसको match करने के लिए, हम borrings भी करते है, अब भी, अभी मैंने एक मिनिट पहले आपको एक chart बना के देश के बोरो की जाएगा, तो क्या होगा, देखो, debt trap, कर्जे का जाल, हम कर्जे के जाल में फसते चल जाएंगे, बहुत सारे देश की एकोनोमी है, जो आज कर्जे के जाल के अंदर फसी हुए, ठीक है, second, inflation, sir, महंगाई कैसे बढ़ेगी, ये तो समझी नहीं आया, sir, question आ या USA में रुपीज की, आप जो मर जी मानो, ठीक है, अगर मेर को ये बताओ, अब हमारे पर कर जाओ गया, अब मैं नए note currency प्रिंट करूँगा, तो नए currency प्रिंट करूँगा, तो demand तो उतनी है, supply rise कर गई, तो हमारी currency की वैल्यू क्या हो जाएगी, फॉल कर जाएगी, और तो foreigners हमारे देश के समाना को खरीदेंगे, तो हमारे देश में चीज होगी shortage होनी शुरू जानी है, और जैसे shortage होगी, देश के अंदर, एक कनार, 100 विमार वाली situation पैदा होगी, जो inflation को rise करेगी, ठीक है, इसके बाद है, adverse effect on future growth, future growth को adversely effect करता है, क्योंकि जो लोग करजे में वो लोग आगे growth नहीं कर पाते हैं, क्योंकि सारा पैसा तो हमारा जो भी आएगा, वो आगे, जो production में लगना चाहिए था, वो production में लगेगा, बोरेंक्स को pay करने में लगेगा, and, last is foreign dependency, जब हमारे को पैसो की shortage होगी, तो हम बार बार किस की तरफ देखेंगे, foreign countries की तरफ इंप्लिकेशन में ये भी चार इंप्लिकेशन थी, fiscal deficit की, इसके बाद हम बात करते हैं, if primary deficit equal to zero, तो क्या होगा, सर ये भी कोश्चन आता है, वे परने बड़ा important है, देखो, आपको सबको पता है, primary deficit equal to होता है, fiscal deficit minus interest के है, अगर मैं primary deficit को zero एक दूँ, तो fiscal deficit minus interest हो जाएगा, अगर मैं इसको इधर लेकि दाऊंगा, तो interest equal to fiscal deficit हो जाएगा, it means, ये वो situation है, जिसके अंदर government को जो borings है, बोरिंग्स, ये सिर्फ इसलिए करनी पड़ रही है, ताकि वो अपना interest पे